अमावस्या के दिन आपको लगता है तो एक पीपल का पत्ता ले लो उसके उपर एक कपूर का तुकड़ा ले लो सारे घर में घुमा कर उसको दरवाजे के बीच मद्धे में जलाकर रख दीजिए थोड़ी सी दरवाजे लाज़ी बीच से पचीस मिंट के अंदर स्वयम गु तो उसको अश्मिक यग्य का पुन्य प्राप्त हो अश्मिक यग्य के पुन्य को पाने के लिए खपूर का तुकड़ा आज भी आर्ती में जलाएगा आज एक कपूर का तुकड़ा हां इसी लिए हमारे यहां सास्तर करता है मारच जब आपको घर में अगर ऐसा लगने लगे कि 15 दिन से बहुत बेचेनी हैं बहुत दुख तकलीफ लग रही है कोई ना कोई बिमार पढ़ रहा है कुछ ना कुछ तकलीफ है लग रही है तो एक पीप के अंदर मकान में इनर्जी बापिस अगया है उसका बस एक बार रोज नहीं जरुवत है प्रती दिन जरुवत ही नहीं महिने में एक बार अगर मावस्त्या के दिन भी आपने चंदन के थोड़ा सा चंदन अगर मेरे देव अदिदेव महादेव को साथ इस्थान पर समर्थित किया है अशुक यहाँ पर बढ़न कर रही है मेना धन्या और कला की कथा कर रही है तीनों ने सनकाद रिशियों से मा मांगा चंदन भगवान को अती प्रिय होता है और चंदन ही यह कैसा होता है जो पित्रों को भी प्रिय होता है जिसका इस पर्शमात्र लगने से पूर्वजों का कल्यान हो जाता है वो चंदन का साथ स्थान शिवलिंग के बताए हैं जहां पर धूल से भी अगर कोई चंदन की उंगलियां लगा देता है साथ स्थान ऐसे हैं जहां चंदन की मात्र उंगलियां लगा देने से ही शिव पित्र लोग के पित्रों को मुक्ति पदान करके बेकुंत लोग का निवास देता है साथ इस्थान और वो साथ इस्थान जो चंदन के बताएगा है पहला भगवान देव दिदेव महादेव के शिबलिंग पर चंदन का लेपन समझ लेना जरा बहुत अच्छे से आपको लगता है स्वप्न में कोई मुर्दे दिख रहा है या कोई जल रहा है या कोई मर रहा है या कोई चला गया है ऐसा भगवान लगता है बच्चों को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा पती को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा कोई हमारे कन कोई गलत तो नहीं कर रहा है आपको लगता है साथ इस्थान, चंदन के बताएं महाराज, पहला शिबलिंग, दूसरा, जहां गणेश जी का इस्थान है, मालू में न सबको, जम के बोलो जरा, मालू में न सबको, जहां गणेश जी का इस्थान है, वहाँ, अलक से गणेश जी बेठें वहाँ नहीं, शिबलिंग में, जला बाबा के शिविलिंग पर दूसरा घणेज जी पर चंदन की उंगली तीसरा शडानंद कार्ती के पर चंदन की उंगली चौथा अशोक सुंदरी पर चंदन की उंगली पांच्वा जलाधारी पर चंदन की उंगली छटा जो शिविलिंग का जल बह रहा है इसके ठीक विप्र जुझे चेंदेर की ओर चंदनकी और सात्वा चंदन नंदी के मस्तक के ऊपर जो दूसींग लगे रहते हैं उस पर चंदनकी उंगली यह कब लगाई जाती है या टो अमयावस्या के दिन आपको लगता ऐर है कि हमारे पूरवजों का उध्धार नहीं हुआ हमारे पूरवज जरूती में कोई चला गया है उसका बस एक बार रोज नहीं जरूत है प्रकिदिन जरूत ही नहीं महिने में एक बार अगर मावस्त्या के दिन भी आपने चंदन के थोड़ा सा चंदन अगर मेरे देव अदिदेव महादेव को साथ इस्थान पर समर्पित किया है अशुक यहाँ पर बढ़नन कर रही है मेना धन्या और कला की कथा कर रही है तीनों ने सनकाज रिशियों से मांगा चंदन भगवान को अती प्रिय होता है और चंदन ही यह कैसा होता है जो पित्रों को भी प्रिय होता है जिसका इस परशमात्र लगने से पूरवजों का कल्यान हो जाता है वो चंदन अगर में पित्र दोश है आपको ऐसा महसूस होता आपको लगता तो किसी भी नौरात्री के पहले जो मवस्या पढ़ती है अपन अमवस्या पढ़े अपन अंदाज लगाईए तो जिस दिन अमवस्या रहे उस दिन चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकड़ा रख दीजिए छोटा सा और कपूर का तुकड़ा रख कर उस कपूर को दरवाजे के बाहर कटोरी में ही चावल रखी हुई कटोरी में ही उसको पित्रों का इसमन करकर जला दीजिए और जलाने के बाद उस चावल को कहीं भी किसी भी ब्रक्ष की चाओं में पक्षियों के लिए डाल दीजी शुमाहापुराण की कथा करती है अगर मान लो पित्र आपको कष्ट दे रहे हैं पित्र आपको तकलीब दे रहे हैं कोई काम नहीं होने दे रहे हैं या कहीं आपको ऐसा लगता है कि पित्रों का दोश है तो वो पित्र दोश देवी ये जो आप करेंगे ये कप कर रहे हैं अमावस्या के दिन आप उसको रख रहे हैं अमावस्या के दिन उसको रख कर रात भर आपने रखा कपूर के साथ में सुभा एकम पढ़ गई नौरात्र लग गई उसी दिन उसको जलाकर आपने पटक दिया अर्थात उससे देवी और पित्र इन दोनों का अशिरवाद जो प्राप्त होता है तो घर में से पित्रदोश समाप्त होकर लच्छमी की वर्द्भी प्रारम्ब हो जाते हैं तारे में सिद्धता आजाएं मान लो अगर पित्रदोश है तो करो नहीं है बड़े अलमास्ती सराओ तो यह पित्रदोश का स्मरण तो यह शास्त्र करें कि पित्रों का जो लोक होता है पित्र जो लोक होता है उस पित्र लोक में जोसट योगनिया प्रवेश नहीं कर शिम महा पुराण कर रही है शंकर की कथा कर रही है एक छोटा सा उपाए अवश्य करिये लो मान लो आपको लग रहा है कि आपके घर में पित्रदोश है आपको ऐसा महसूस होता है मवस्य पढ़ती है चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकड़ा रख दीजे चोटा सा और कपूर का तुकड़ा रखकर उस कपूर को दरवाजे के बाहर कटोरी में ही चावल रखी हुई कटोरी में ही उसको पित्रों का इस्मन करकर जला दीजे और जलाने के बाद उस चाव को कहीं भी किसी भी रख्च की चाओं में पक्षियों के लिए डाल दीजिए श्यों महापुरान की कथा करती है अगर मान लो पित्र आपको कश्ट दे रहे हैं पित्र आपको तकलीब दे रहे हैं कोई काम नहीं होने दे रहे हैं या कहीं आपको इसा लगता है कि पित्रों का तो वो पित्र दोश देवी अब इस अलब करेंगे यह कर रहा है हम अवस्या के दिन आप उसको रख रहा हैं आनुज के दिनुसको रह कर रात भर अपने रख्भा कपूर के साथ में सुभा एकम पढ़bsh परगई उसी को को जला कर आपने पटड़ दिया अर्थात उससे देवी और पित्र इन दोनों का अशिर्वाद जो प्राप्त होता है तो घर में से पित्रदोष समाप्त होकर लच्छमी की वृद्धी प्रादम्ब हो जाते हैं अम आवस्या के दिन दिन प्रदोष काल में प्रदोष के समय पर प्रदोष काल में शाम के समय पर जाकर किसी भी नदी तलाप बावडी कुवां कहीं ना कहीं जो आपके पास में हो वहाँ पर एक घी का दिया बत्ती का मूं डक्छिन की ओर करकर अवस्य जला करा जाना सारे प और अमावास्या के दिन लगाएं जरूर क्यों क्योंकि अमावस्या 16 तक पित्र मृत्यू लोक में आने के बाद में भोजन ग्रहन करते हैं अमावस्या के दिन शाम के समय प्रदोश्काल में शंकर हगवान का नाम प्रदोश काल के समय पर इसलिए प्रदोश काल में जलाशय के पास में बावोडी कुआ नदी तलाब के किनारे पर दिया लगाया जाता है दक्षिन की और मुख करकर बत्ती का तो पित्र आशिरवाद देते हुए जाते हैं कि फलो फूलो आगे बड़ो उन्नती करो तरकी करो यह पित्रों का आशिरवाद रहता है पित्रों का वर रहता है आप देंगे कुछ करा ना करा फिर अमभश्या के दिन वो उजन दिया लक्षण की और बाती का मुख करकर साथ इस्थान ऐसे हैं जहां चंदन की मात्र उंगलियां लगा देने से ही शिव पित्र लोग के पित्रों को मुक्ति पडान करके बेकुंथ लोग का निवास देगा और वो साथ इस्थान जो चंदन के बताएगा हैं पहला भगवान देव देव महादेव के शिवलिंग पर चंदन का लेपन कमज लेना जरा बहुत अच्छे से आपको लगता है स्वप्न में कोई मुर्दे दिख रहे हैं या कोई जल रहा है या कोई मर रहा है या कोई चला गया है ऐसा भय लगता है बच्चों को मानी भेजूंग इसा हो जाएगा जिनके आपित्र दोश होता है कालसरब दोश होता है वास्तू दोश होता है उनको ज्यादा कुछ नहीं करना होना महाराच एक बेल का फल लीजिए उसके अंदर का जो गुर्दा होता है अंदर का जो भाग होता है उसको निकाल लीजिए और उस बेल के फल में आटा सेख कर उसमें शक्कर मिलाकर उसको उसके अंदर भर लीजिए अमावस्या के दिन सुबहा दस बजे से पहले उसको अपने घर में गुमाने के बाद में जिस जिसको कालसर्फ दोश पताया है पित्र दोश बताया है या वास्तू दोश का इसमन बताया है घर में सब्दूर गुमाकर अपने परिवार का हाथ का इसपर्श कराकर पीपल के पेड़ के नीचे दा पती को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा कोई हमारे कन कोई गलत तो नहीं कर रहा है आपको लगता है साथ स्थान चंदन के बताएं बाबा के शिवलिंग पर दूसरा गणेश जी पर चंदन की उंगली तीसरा शडानंद कार्ती के पर चंदन की उंगली चौथा अशुक सु बह रहा है इसके ठीक विप्रीत की ओर चंदन की उंगली और सात्वा चंदन नंदी के मस्तक के उपर जो दोसींग लगे रहते हैं उस पर चंदन की उंगली यह कब लगाई जाती है या तो अमावस्या के दिन आपको लगता है कि हमारे पूरबजों का उद्धार नहीं हु हुआ कई अधोगती में कोई चला गया है उसका बस एक बार रोज नहीं जरूवत है चार दिन दुकान अच्छी चले बाती के समय बेखना पड़े समय ना पित्रदोश घर में बच्चे चिट-चिड़ हो जाया है गलत संगती में डूब जाया है समय लो चिट-चिड़ हो पित्रदोश घर के बच्चे माता पिता का आगर ना करें सम्मान करें बात करें समय लो पित्रदोश मालूप पड़े पो उतने से अगर आपनी समझ सके है परिवार कर कोई हो एक लेकिती जब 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 हो जंग ने वेटि तब उसकी ठाली में बाल आये बहले वो उतल में वह आपकों बाल है पर अपने दिन स्टोन गुशा समझ भ्ण computer स्योंग के नियुक्त श्राएं तोर सेवेट रहाएं एक पैल का फल तरी का उसको वह उतलो उसको पाई छुझा यह और उस बेल के फल में आटा सेख कर उसमें शक्कर मिलाकर उसको के अंदर भर लीजिए अमावस्या के दिन सुभा दस वजे से पहले उस बेल फल में जिसमें तुमने पंजेरी भरी है आटा सेख कर भराये शक्कर के साथ में उसको अपने घर में घुमाने के बाद में जिस जिसको पालसर्प दोस्ट बताया है या वास्तु दोस्ट का इसमन बताया है घर में सब्दूर घुमाकर अपने परिवार का हाथ का इसपर्श कराकर पीपल के पेड़ के नीचे दखड़ा खोरकर उस बेल पत्र के उस फल को द हम तो कई बार करते हैं महाराजी अगर ऐसा लगे किसी ओशदी को आप ले रहे हैं मालूम पढ़े कि ओशदी आपको लग नहीं रही है शियुमाहापुराण की बता करें मानलो ओशदी आपको नहीं लग रहे हैं आपने ओशदी बहुत दिनों से ले रहे हैं मानलो आप किसी छी से बी दावाय को घंड करना है और ऊजए लगी नहीं रहें और ःप ठीक जो तरीं मैं हो पहरें पंदरा देन हो गया फंद्रा दिन गया अट दिन हो लिए और प्रदोश की प्रदोश, कम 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 प्रदोश नहीं हो, और बिमारी ज़रा दवाई लगी नहीं रही हो, तो बिना प्रदोश के भी कर सकते, उसको पानी में गलाईए, आदा घंटा पानी में, जैसे आपको सुह मंदिर जाना है दस वजे, तो सुभा इस्नान करकर कम से कम साड़े साथ बज़े उसको पानी में गला दीजिए और उस बेले के फल का गुर्दा सा गला हुआ पानी शिवजी को ले जाकर समर्पित कर दीजिए उस पानी में से थोड़ा सा एक चमच पानी शिवजी पे चड़ा हुआ लेकर जाईए उस जो बिमार रेखती है उसको ओशदी देने से पहले मात्र आधी चम्मच से भी आधा चम्मच उसको दे दीजिए भगवायम संकर का श्री शिवाय नमस्तु भ्याम का जाब करकर उस पानी को देने के बाद अगर आप ओशदी देंगे तो ये पका है कि वो शदी अपना कारे करना प्रागम कर देगी और वो सुस्त होना प्रागम है